भोजपुरी सिनेमा इंडस्ट्री में जिस तरह की नई नई फ़िल्में बन रही हैं, उनको देखकर लग रहा है कि भोजपुरी सिनेमा का अच्छा दौर फिर से शुरू हो चुका है। जिस नए नए कॉन्सेप्ट पर फ़िल्मों के प्रोड्यूसर और डायरेक्टर फ़िल्में ला रहे हैं, वो वाकई सराहनीय है। इसको देखकर लगता है कि भोजपुरी सिनेमा इंडस्ट्री में फिर से एक बार अच्छी पहल की शुरुआत की गई है। और अब जो भी फ़िल्में आ रही हैं, उन सबकी स्टोरी और कॉन्सेप्ट भी पहले की तरह घिसा पिटा नहीं रहता है, बल्कि हर बार एक नए कॉन्सेप्ट पर फ़िल्म बन रही है। जिसको देखकर और सुनकर ये लगने लगा है कि जो लोग भोजपुरी सिनेमा इंडस्ट्री को लेकर काफ़ी नेगेटिव हुआ करते हैं, या जिन लोगों को लगता है कि भोजपुरी सिनेमा में अच्छी फ़िल्में नहीं बनती हैं, उनकी अभी पुरानी धारणा टूटने वाली है, क्योंकि भोजपुरी के प्रोड्यूसर और डायरेक्टर अपनी आने वाली नई नई फ़िल्मों को लेकर काफ़ी सक्रिय हो गए हैं और एक से बढ़कर एक भोजपुरी फ़िल्में ला रहे हैं, जिसको आप अपने परिवार के साथ बैठकर भी देख सकते हैं। ऐसा हम इसलिए भी कह रहे हैं क्योंकि अभी हाल ही में खेसारी लाल यादव की आने वाली नई फ़िल्म संघर्ष का ट्रेलर देखने के बाद ये लगने लगा है कि भोजपुरी सिनेमा इंडस्ट्री में भी अब ऐसी फ़िल्में बन रही हैं जो साउथ की फ़िल्मों को टक्कर देने वाली हैं। इसके अलावा कल भोजपुरी पावर स्टार पवन सिंह की नई फ़िल्म हर हर गंगे का टीजर रिलीज़ हुआ, जिसका हर कोई तारीफ़ कर रहा है और कहा जा रहा है कि जो लोग भोजपुरी फ़िल्मों की आलोचना करते हैं या जिन लोगों को भोजपुरी फ़िल्में अच्छी नहीं लगती, जो लोग भोजपुरी सिनेमा के लिए काफ़ी नेगेटिव है, उन सबको पवन सिंह की इस फ़िल्म के टीजर को ज़रूर देखना चाहिए। बाकी हम बात करें खेसारी की फ़िल्म फरिश्ता की तो ये फ़िल्म भी बॉक्स ऑफ़िस पर खूब धमाल मचाई थी और इस फ़िल्म ने भी अच्छी कमाई की थी। बाकी हम आपको बता दें कि भोजपुरी फ़िल्मों के अच्छे दिन आ गए हैं और ये सब इस बात से साबित हो रहा है कि भोजपुरी की एक चर्चित फ़िल्म है जिसके मराठी निर्माता ने राइट्स खरीदे हैं और ये फ़िल्म अब हंगामा जैसे ओटीटी प्लेटफॉर्म पर भी आ चुका है। तो चलिए आज की इस वीडियो में हम जानते हैं कि आखिर वो कौन सी फ़िल्म है, लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ है कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं Jhamajham Bhojpuri. भोजपुरी फ़िल्म Namak Haram, जिसका ट्रेलर आज से सात दिन पहले ऑडियो माफिया के यूट्यूब चैनल पर रिलीज़ किया गया है और ये ऐसी फ़िल्म है जो शूटिंग के पहले से ही काफ़ी सुर्खियों में थी। आपको बता दें कि इस फ़िल्म में एम एम एस लीग वाली तृषाकर मधु भी नज़र आई हैं, इसलिए उनको कास्ट किए जाने की वजह से फ़िल्म खूब चर्चे में है। बाकी फैंस इस मूवी के लिए काफ़ी एक्साइटेड थे। इस फ़िल्म को लेकर एक खास खबर सामने आई थी कि भोजपुरी सिनेमा में ऐसा पहली बार हो रहा है कि कोई फ़िल्म डायरेक्ट ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज़ की जा रही है। बताया गया था कि 12 मई को इस फ़िल्म को ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज़ किया जाएगा। बाकी इस फ़िल्म के टाइटल से स्पष्ट नहीं हो पा रहा है कि इस फ़िल्म की कहानी क्या थी। तो आपको बता दें कि Namak Haram फ़िल्म के निर्देशक आशीष तिवारी ने इस फ़िल्म को लेकर बताया था कि ऐसे तो सभी दर्शक कहते हैं कि इस फ़िल्म की कहानी एकदम अलग है, लेकिन हम ऐसा कुछ नहीं कहेंगे क्योंकि हमारी फ़िल्म की कहानी आप सबकी ज़िंदगी से जुड़ी है, जिसका क्लाइमेक्स झटकार के रख देगा। उन्होंने आगे बताया था कि फ़िल्में दिल से बनानी चाहिए, चाहे वो किसी भी भाषा की फ़िल्म क्यों ना हो। उन्होंने ये भी कहा था कि मैंने अपनी फ़िल्म को एक मराठी फ़िल्म इंडस्ट्री के बड़े निर्माता को दिखाई थी, उन्होंने फ़िल्म में दिलचस्पी दिखाई है और इस फ़िल्म को लेकर मराठी में रीमेक करने पर बात चल रही है। उन्होंने कहा कि जल्द ही फ़िल्म के राइट्स को लेकर वो फ़िल्मों को मराठी सिनेमा के लिए तैयार कर सकते हैं। और इस फ़िल्म के निर्देशक ने भी कहा था कि ये भोजपुरी सिनेमा के लिए बड़ी बात है। बाकी आपको बता दें कि Namak Haram भोजपुरी फ़िल्म इंडस्ट्री की वो फ़िल्म है जो पिछले कई दिनों से चर्चाओं में है। आशीष तिवारी और तृषाकर मधु के निर्देशन में बनी फ़िल्म Namak Haram रिलीज़ हो चुकी है, जिसके लॉन्चिंग पार्टी में तृषाकर मधुर पटना भी आई थी।
लेकिन आपको बता दें कि रिलीज होने से पहले फिल्म के राइट्स को एक मराठी फिल्म निर्माता खरीदना चाह रहे थे, जिसकी वजह से फिल्म Namak Haram भोजपुरी सिनेमा की वो पहली फिल्म बन गई है जिसके राइट्स खरीदे जा रहे हैं। इतना ही नहीं, तनुश्री चटर्जी, आश-, आशीष तिवारी और तृषाकर मधु की भोजपुरी फिल्म को ओटीटी प्लेटफॉर्म हंगामा पर रिलीज किया गया है और ऐसा भोजपुरी में पहली बार हो रहा है कि कोई फिल्म डायरेक्ट ओटीटी प्लेटफॉर्म से रिलीज की गई है। बताते चले कि इसके डायरेक्टर और निर्देशक आशीष तिवारी हैं। फिल्म का ट्रेलर यूट्यूब से लेकर ओटीटी पर भी रिलीज किया गया है, जिसमें आशीष, त्रिशा और तनुश्री चटर्जी की एक्टिंग को काफी पसंद किया जा रहा है। भोजपुरी फिल्म Namak Haram को गुरुवार को पटना में लॉन्च किया गया, जहां सीमा सिंह और राजा तनी जाइना बहरिया से चर्चे में आई अभिनेत्री तृषाकर मधुर भी आई थी। ये फिल्म सीमा सिंह स्टूडियो कैनर और आशी बिट्स एंटरटेनमेंट के बैनर तले बनाई गई है। ये फिल्म बारह मई को पूरे देश में रिलीज हुई है और इसकी जानकारी पटना में आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान फिल्म के निर्माता और अभिनेत्री सीमा सिंह ने दिया था। और इस फिल्म में तृषाकर मधु ने बतौर अभिनेत्री काम किया है। तृषाकर मधु ने बताया कि ये उनकी पहली फिल्म है और जब उनको इस फिल्म के लिए चुना गया था तब डायरेक्टर को बहुत ताने दिए गए थे कि तृषाकर को इस फिल्म के लिए क्यों चुना गया। बाकी तृषाकर मधु ने अपने निजी इंटरव्यू में बताया कि लाखों लोगों के परेशान करने के बावजूद भी वो नहीं थकी और उन्होंने Namak Haram फिल्म में अपना बेहतर परफॉर्मेंस दिया, जिसका परिणाम ये हुआ कि इस फिल्म के लिए उनको रखा गया और फिल्म के डायरेक्टर ने उन पर भरोसा जताया, जिसके तत्पश्चात ये फिल्म बनकर तैयार हुई और साथ ही ये फिल्म रिलीज भी कर दी गई है। बाकी आपको सीमा सिंह और तृषाकर मधु की नई फिल्म Namak Haram कैसी लगी अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। फिलहाल इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं ऐसे किसी नए वीडियो के साथ। तब तक मुझे इजाजत दीजिए, धन्यवाद।